किसान भाइयों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज बात करेंगे हम कि टमाटर की खेती में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए और इसमें कौन-कौन सी बीमारी होता है इसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि अभी गर्मी के समय है, गर्मी के समय में बहुत सारी बीमारियां आता है, तो कौन-कौन से बीमारियां आता है, कौन-कौन से इसमें इलाज करना है, कौन-कौन से इसमें दवाई डालना है, इसके बारे में हम आज टोटल बात करते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं सबसे पहले एक समस्या के बारे में जिसको बोलते हैं वायरस। टमाटर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वायरस। ये जो वायरस होता है ये ज़्यादातर आता है वाइट फ्लाई से। ये जो वाइट फ्लाई होता है ये क्या करता है, ये वायरस का जन्मदाता है। इसका कहे जाए तो इसका माँ है या मा, माता जो भी है। तो ये क्या होता है, ये वायरस जो रहता है इसमें क्या होता है, पत्ती सिकुड़न स्टार्ट होता है और सिकुड़ने के बाद अगर जिस भी पौधे में आ जाता है पत्ती सिकुड़न और जिसमें ये वायरस आ जाता है, समझो वो पूर्ण रूप से खत्म हो जाता है। अगर फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज रहता है तो बच जाता है, लेकिन अगर ज़्यादा समस्या रहता है, ज़्यादा बढ़ जाता है तो खत्म हो जाता है। तो इससे इस बचाव के लिए मैं बात करूंगा। इससे बचाव के लिए हमें डालना रहे दो तीन दवाइयाँ डालना रहता है। एक पहला आता है उन्नीस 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 एन पी के, दूसरा डालना है इसमें डाइफेंथोरान। ये दोनों चीज़ को डालना है। तो इसमें जो इसको डालना है सौ ग्राम प्रति स्प्रेयर, इसमें प्रति स्प्रेयर मतलब 20 लीटर के हिसाब से बता रहा हूँ, 20 लीटर पानी मतलब प्रति स्प्रेयर। उसके बाद ये डाइफेंथुरान आता है 50 परसेंट, इसको डालना है 25 ग्राम डालना है, 25 ग्राम प्रति टंकी। इसके हिसाब से आपको घोल बना के डालना रहेगा। उसके साथ ही साथ इसमें आप जिब्रेलिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसको इस्तेमाल करने पे क्या होगा, वायरस भी कंट्रोल हो जाएगा और वाइट फ्लाई भी चला जाएगा, और साथ ही साथ इसमें जिब्रेलिक एसिड कुछ मात्रा में टॉनिक मिलने पर क्या होगा, ये वायरस जो है कंट्रोल हो जाएगा। उसके बाद एक बहुत ज़्यादा समस्या आता है, फल छेदक करके आता है इसमें टमाटर में, क्योंकि गर्मी में ज़्यादातर ये फल छेदक बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि टमाटर की जो खेती है गर्मी में खेती करने पे तो बहुत ऑलरेडी समस्या है, लेकिन अगर जो खेती ऑलरेडी लग चुका है, जो खेती कर रहे हैं, उसके लिए सारी समस्या ज़्यादातर ज़्यादा ही आता है। तो फल छेदक के लिए क्या करना रहेगा इसके बारे में बताते हैं। इसमें आप इमामेक्टिन बेंजोएट, इमामेक्टिन बेंजोएट इसका इस्तेमाल आप जो है 10 से 12 ग्राम, 10 ग्राम से लेकर के 12 ग्राम प्रति स्प्रेयर के हिसाब से कीजिएगा, क्योंकि फल छेदक जो है एक बार जिस पौधे में आ गया, मतलब जिस फल में आ गया, वो फल समझो खत्म हो गया। उसके बाद क्या हो जाता है, धीरे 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 क्या करता है वो ये एक फल से लेकर लेकर के दूसरे फल, तीसरे फल, ऐसे क्या है फैलते रहता है। तो इमामेक्टिन बेंजोएट जो है इसका इस्तेमाल कीजिए 10 से 12 ग्राम प्रति स्प्रेयर के हिसाब से। उसके बाद ये फल छेदक जो है टमाटर का बहुत अच्छा कंट्रोल हो जाता है। तीसरी समस्या आता है।
उसको बोलते हैं ब्लाइट। ब्लाइट इसको बोलते हैं झुलसा, झुलसा ये बोल सकते हैं। और ये है अगेती झुलसा, पछेती झुलसा जो भी है, अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह में बोले जाते हैं। और ये जब जिस भी फसल में आ जाता है, मतलब जिस टमाटर के खेत में आ जाता है, वो टमाटर के खेत जो है देखते देखते क्या हो जाता है, पूर्ण रूप से इसके चौपट में आ जाता है और उसके चौपट में आने के बाद ये जल्दी जल्दी खत्म हो जाता है। क्योंकि किसान भाई एक चीज़ बताना चाहूँगा, क्योंकि गर्मी के समय बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई रहता है, अभी 45 डिग्री 50 डिग्री 45 डिग्री से 50 डिग्री के तापमान जब बढ़ जाता है तो क्या होता है, अच्छी अच्छी दवाइयाँ क्या है थोड़ा सा काम करने में उसको तकलीफ जाता है, मतलब काम कम करता है। तो ये क्या है, ब्लाइट जैसे आता है, इसमें क्या हो जाता है, एक पौधे से दूसरे पौधे, दूसरे से तीसरे पौधे, ऐसे करके पूरा पूरा खेत में फैल जाता है। अगर इसका सही समय में इस्तेमाल नहीं किए तो क्या करेगा, पूरा पूरा ये पूरा खेत को चौपट कर देता है। तो इसके लिए मैं बता, बताना चाहूँगा, इसके लिए आपको डालना है नेटिवो करके एक दवाई आता है, उसको क्या करना है आपको 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसको इस्तेमाल करना है, ताकि इसमें जो भी ब्लास्ट ब्लाइट है वो जितना भी झुलसा वगैरह जो भी कुछ है वो सब चीज़ें कंट्रोल कर देगा। किसान भाइयों इसके बाद जो बीमारी आती है टमाटर के फसल में वो है फलों का सड़ना। किसान भाई जैसे फल बढ़ गया, साइज बड़ा हो गया फल का, उसके बाद क्या आता है, एक समस्या आ जाती है, टेम्परेचर हाई होने के कारण फल जो है सड़ना शुरू हो जाता है, गलना शुरू हो जाता है, जिसको बोलते हैं फल झड़ झड़ रहा है, फल या तो फल झड़ रहा है या तो फल सड़ रहा है, ऐसा समस्या आ जाता है। तो इसके लिए जो इस्तेमाल करना है वो है कैल्शियम नाइट्रेट। कैल्शियम नाइट्रेट इस्तेमाल करना है। अगर इसमें अगर देखा जाए तो बोरान मिक्स वाला करें तो ज़्यादा बेटर, क्योंकि बोरान जो है फल के लिए ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। और इसको जो है अगर दानेदार इस्तेमाल करें तो दानेदार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और साथ ही साथ में अगर आप स्प्रेयर वाले करें तो स्प्रेयर वाले कर स्प्रेयर वाले कर सकते हैं। तो कैल्शियम नाइट्रेट विथ बोरान वाला ही करना है। और लिक्विड में भी बहुत सारी दवाइयाँ आता है जिसका आप इस्तेमाल कीजिएगा और फल को सुरक्षित कीजिए। क्योंकि अगर मेन तो ये है कि हम टमाटर की फसल लगाते क्यों हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमें फल के लिए लगाना रहता है, लेकिन फल ही झड़ना शुरू हो गया, इतना मेहनत किए, पत्ती को अच्छा किए, फूल को अच्छा किए, अगर फल सड़न बढ़ गया और फल सड़ सड़ के गिर रहा है तो वो क्या होता है, शुद्ध क्या हो जाता है, टोटल टोटल वो नुकसान वाली चीज़ हो जाता है। क्योंकि फूल झड़ गया तो चलो कोई बात नहीं कि फूल झड़ गया ऐसा सोचते हैं, लेकिन अगर फल ही झड़ गया, हमारे जो मेहनत ही झड़ गया तो उसमें क्या होता है, वो टोटल नुकसान है। तो किसान भाइयों फल झड़ का जो है सड़ना होता है, जो नीचे साइड से सड़ जाता है या सड़ना स्टार्ट हो गया तो उसके लिए आपको कैल्शियम नाइट्रेट प्लस बोरान वाले जो है दवाई है उसको आप इस्तेमाल कीजिए, या तो स्प्रेयर में कीजिए या तो फिर दानेदार में इस्तेमाल कीजिएगा। किसान भाइयों इसके बाद जो आता है ये चार प्रकार का, पांचवा जो समस्या आता है इसमें स्ट्रेस का।
स्ट्रेस का भी समस्या बहुत ज़्यादा आता है, उसमें स्ट्रेस को कैसे पहचानें इसके बारे में बात करते हैं। स्ट्रेस मतलब जो रहता है, जो पौधा रहता है, उसमें क्या हो जाता है, उसके पत्ती जो है या मुरझाया रहता है, सिकुड़न तो नहीं रहता है लेकिन मुरझाया रहता है, ना उसमें वायरस रहता है, ना कोई प्रकार की बीमारी रहता है, वो सिर्फ और सिर्फ मुरझाया रहता है। वो किस कारण से होता है, वो उसको बोल सकते हैं स्ट्रेस। वो गर्मी के कारण से होता है, या तो उसमें टॉनिक वगैरह का इस्तेमाल नहीं हुआ रहता इसलिए होता है। और स्ट्रेस को दूर करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है, जैसे मौसम गर्मी के समय है तो आप इसमें समय समय पे पानी डालते रहिएगा। सबसे ज़्यादा स्ट्रेस आता है मौसम के बदलाव या तो पानी की कमी ज़्यादा टेम्परेचर में होता है। दूसरा सम, ये इसमें पहला उपचार ये बता दिए कि पानी का सही समय में इस्तेमाल कीजिए। दूसरा इसमें आ सकता है आ, आप कीजिएगा, इसमें कोई भी प्रकार के टॉनिक, ह्यूमिक एसिड या तो कोई भी जो आपको उचित लगे इसके लिए, क्योंकि फसल है, टमाटर की खेती है, इसमें आप जो है एक ही दवाई इस्तेमाल नहीं कर सकते, इसमें आप ह्यूमिक वगैरह मिला सकते हैं या एक माइक्रोराइजा वगैरह भी मिला सकते हैं, कुछ भी हो जो उसके लिए पोषक तत्व होना चाहिए। या तो आप उन्नीस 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 का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें अलग अलग वेराइटी आता है, मतलब एनपीके इस्तेमाल कर सकते हैं। एनपीके में क्या है, कई प्रकार के फार्मूले मात्रा में आ जाता है, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें क्या हो जाता है, इसके जो स्ट्रेस है वो कम हो जाएगा, कम हो जाएगा और लगभग लगभग खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये भी टेंशन में है, इसको भी आवश्यकता है, टॉनिक की आवश्यकता है, इसको भी खाद की आवश्यकता है, खाद पानी की आवश्यकता है, तो ये भी टेंशन में आता है, स्ट्रेस में आता है, जिसके कारण से ये मुरझा जाता है। अगर बीमारी नहीं लगे, हमें अगर बीमारी समझ नहीं आता है तो ये समझ जाना चाहिए कि पौधे में स्ट्रेस आ चुका है। किसान भाई, इसके बाद आगे जो समस्या आता है ये आता है फूल झड़ना। फूल झड़ना मतलब एक ऐसा समस्या है, फल बनने के पहले जो फूल बनता है, अगर फूल ही झड़ गया तो फल का अस्तित्व खत्म हो गया। तो किसान भाइयों, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमें क्या करना, इस फूल झड़ने की समस्या को क्या है करना है, रोकना है। जब तक फूल रुकेगा नहीं झड़ना, तब तक हम फल की उम्मीद नहीं कर सकते। तो किसान भाइयों, हमें क्या करना है, फूल को झड़ने से रोकने के लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है, हमें कोई अच्छी फंगीसाइड डालना है और साथ ही साथ इसमें डालना है एनपीके और एक डालना है बोरान। ये चीज का हमें इस्तेमाल करना है। इसमें क्या होगा, फंगिसाइड हो सके, क्योंकि फूल के झड़न जो है कोई भी समस्या आ सक, से आ सकता है, तो ज़्यादातर फंगिसाइड से, फंगस के कारण से होता है। तो एक बार अगर फंगस लगा तो क्या होता है, फूल झड़ना शुरू हो जाता है। तो फंगिसाइड का इस्तेमाल कीजिएगा और एनपीके का इस्तेमाल कीजिएगा और उसमें बोरान का भी इस्तेमाल है, क्योंकि इसमें एनपीके होता है तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास होता है, जिसके कारण से उसमें कोई भी प्रकार की समस्या रहेगा, कमजोरी रहेगा पौधे में, वो क्या होगा, दूर हो जाएगा। उसके बाद साथ ही साथ ये बोरान है तो बोरान जो है फल के वृद्धि भी कराएगा। तो किसान भाइयों, इसमें फूल के साथ साथ फूल झड़ना में फंगिसाइड, एनपीके, बोरान और साथ ही साथ कोई भी टॉनिक जो है सीवीड एक्सट्रैक्ट करके एक आता है, वो फार्मूला का आप बायोविटे वगैरह जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और किसान भाइयों, इस सारी समस्याओं से बचाकर, क्योंकि अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है, इस समय अगर इन सारी समस्याओं से बचाकर अगर आप खेती करते हैं, टमाटर खेती करते हैं, तो इसमें क्या होगा, आ, इसमें क्या होगा कि आपको बाजार में भाव अच्छा मिलेगा और आपका फसल जो है उत्पादन अच्छा होगा। क्योंकि किसान भाइयों जब फूल झड़ना ही रुक जाएगा, समझिएगा, फूल झड़ना रुक जाएगा तो फूल की मात्रा जितने ज़्यादा बढ़ेगा उतने ज़्यादा हमें क्या मिलेगा, फल मिलेगा, और जो फल मिलेगा वो उतना ही ज़्यादा हमें रिवेन्यू देगा, प्रॉफिट देगा। क्योंकि अभी जो समस्या ये है कि टमाटर अभी लगेगा नहीं, जो लगा है उसी को हमें बचाना है, क्योंकि अभी जो लगाएंगे उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा बढ़ जाएगा, बहुत ज़्यादा आगे आ, क्या बोलते हैं ग्रीन हाउस वगैरह बनाना पड़ जाएगा, मेंटेन करना पड़ता है टेम्परेचर को, तो अभी इम्पॉसिबल मुश्किल हो जाता है। लेकिन आ, अगर बचा पेड़ है पहले से, उसमें हम क्या कर सकते हैं, इन चीज़ों का इस्तेमाल करके ये ये समस्या ज़्यादातर आता है, इसकी समस्याओं को दूर करके आप अच्छे फसल ले सकते हैं। तो किसान भाइयों फूल पे ही बात कर रहे थे, फूल को झड़ना को रोकें और फल को अच्छे से वृद्धि कराएं और ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।